आपके अंदर जिज्ञासा नहीं है कुछ करने का तो हम कौन होते हैं? हम तो अपन काम ले लाए हैं। <laughs> हम, हम अपना काम ले लाए हैं ना, तो हमारा तबीयतो खराब में पढ़ावे के कौन जरूरी है? न पढ़ाएंगे तो लड़का सब पैसा मांगेगा तो पैसा कहला देंगे, लेल पैसा कहीं दिल जाता है। हम ए लेल पढ़ा रहे हैं, हम उ लेल ना पढ़ा रहे हैं कि तोहर की होगा, हम ई लेल पढ़ा रहे हैं कि हमरा की होगा। अभी देखे कि पूरा दिल्ली वाला लड़ाई पटना में शुरू हो गया टीचर सबके। नहीं, ये सब काम होता था दिल्ली में, कुछ दिन पहले हम बोले भी थे। जितना दरोगा के बहाली था 1275, उतना तो यहाँ तीने गो संस्थान मिलके पूरा कर दिया। तीने संस्थान मिलके 1275 पूरा कर दिए। तो पूरे बिहार के लड़का जो अलग अलग जिला भागलपुर, सासाराम, छपरा, सिवान, गया, दरभंगा, मधुबनी, नवादा, शिवहर, मोकामा, समस्तीपुर, हाजीपुर, वैशाली, ये सब कहाँ गया? वहां के फिजिकल एकेडमी, वहां के तैयारी करावे वाला मास्टर सब, वो सब क्या किया जी? चढ़वा दिया जाए फांसी पर ओकरा सके? नहीं बताए लोग कि भाई उस सबको फांसी पर चढ़वा दिया जाए। और कुछ लड़का जो अपने से पढ़ के लिया होगा वो सब। और अगर इस बात का चैलेंज किया जा रहा है, हम देखो हम तो पढ़ाते एक साल से पढ़ाए, कहियो तोरा हम कहे कि केकरा हुआ केकरा नहीं हुआ, एगो हमरा पढ़ावे से नौकरी होबे नहीं करेगा जो हम कहे कि हमरा पढ़ावे से हुआ होगा। तू नहीं पढ़ोगे तोरा न होगा, यो कह देते हैं, तू नहीं पढ़ेगा तोरा नहीं होगा। और अगर मास्टर सभी ले लड़ाई कर रहा है कि हमर विद्यार्थी खरीद लिया, ओकर विद्यार्थी खरीद लिया, वो बेच दिया, वो खरीदा गया, तो हमरा एगो बात के जवाब दिया जाए कि जे जे पास हुआ ओकरा लेल तो तुम लड़ रहे हो कि पास करवाए, तब फेल हुआ ओकरो सबके तब बताओ कितना कितना के फेल कराया तू सब। अपना बैच में सब बताए आंकड़ा कि इतना इतना पास कराए हम, हमरा करेजा के दम से पास हुआ है, तो ये भी बताओ कि तोरे करेजा के दम से वो बैच में के के फेल हुआ, ओकरो लिस्ट बता दे भाई। लेकिन विद्यार्थी भी नहीं समझता है। इतना बकवासबाजी के बाद फिर से नया बैच आएगा, first batch, second batch, third batch, आ जाइए अब पैसा दीजिएगा। लेकिन कोई बात नहीं है, थार बुलेट पैसा तो कथी कथी चर्चा होता है, बहुत चर्चा हुआ है। वो तो हम झगड़ा सुने हैं, हम देखे हैं वीडियो, तो इसीलिए हम बोल दिए। लेकिन बिहार में इस संस्कार नहीं था आज तक, मैं बता देता हूं। इससे पहले किसी टीचर ने किसी टीचर के ऊपर खुलेआम यूट्यूब पर आकर कभी यह इल्जाम पटना के टीचरों ने कभी नहीं लगाया था, और न भागलपुर, सासाराम जितना जिला हम घुमा दिए आपको, सब जगह एकेडमी चलता है, सब जगह पढ़ाई होता है। मान लीजिए पटने में एगो थोड़े पढ़ाई होता है जी। आप जोड़ के देखिएगा ये तीन संस्थान को, ये तीनों मिलकर 1275 यह पूरा दिया है।
एकर मतलब तो ई बात पक्का है कि बात झूठ है, ये बात झूठ है। तो बाबू बहुत लड़का भी बात सोच के चल जाएगा ना कि खाली जाही से नौकरी हो जाएगा, तो ऐसा होता ना तो पहले हम अपन भाई सबके नौकरी देते बाबू। हम अपन भगिना हमर बउआल चलता है, आवारा बनल है वो, वो भगिना है हमर, बहुत बदमाश है, ओकरा पहले दरोगा बना दिया जाता। तो हमारी औकात नहीं है कि हम आपको कुछ बना सकते हैं। जब तक आपके अंदर जिज्ञासा नहीं है कुछ करने का, तो हम कौन होते हैं? हम तो अपन काम ले लाए हैं। <laughs> हम, हम अपना काम ले लाए हैं ना, तो हमारा तबीयतो खराब में पढ़ावे के कौन जरूरी है? न पढ़ाएंगे तो लड़का सब पैसा मांगेगा, तो पैसा कहला देंगे? लेल पैसा कहीं दिल जाता है। हम ए लेल पढ़ा रहे हैं, हम उ लेल ना पढ़ा रहे हैं कि तोहर की होगा, हम ई लेल पढ़ा रहे हैं कि हमरा की होगा। ये सच्चाई है। तुमको लगेगा कि बकवासबाजी करते, बकवासबाजी नहीं, ये सच बात है। चिंता मुझे खुद की है और आगे भी मुझे खुद की ही चिंता रहेगी। वो अलग बात है कि मेरे काम करने से अगर तुम्हारा भला हो जाता है तो उसमें मेरा क्या दोष है और मेरा कोई कसूर नहीं है। और इसमें कोई हम ये उपलब्धि भी नहीं लेंगे कि हम तोरा बना दिए। मेरे जीवन का इस सिद्धांत नहीं रहा है, मैंने आज तक नहीं किया एक भी बोर्ड पर कभी। हम शुरू से पढ़ा रहे बाबू 2011 से, पांचों को तो कहियो लगा होगा बैच में से, देख लो हमरा उठा कर वीडियो एक को जो बोला का लड़का से हमरा फोन करता है, बीपीएससी टीचर वाला में लगा कुछ के लड़का लड़की के फोन किया, सर हमरा सबके सिलेक्शन हो गया। हम कि तो जाओ अब शादी ब्याह करो, अब जाओ घर बसाओ तुम लोग, और सिलेक्शन हो गया तो अब की करोगे? जे नहीं लिया है सिलेक्शन वो रहेगा हमरा भीड़, मिलना चाहते हैं हम कि अब कहला तुम, तुम्हारा बात खत्म। अब वो मिले जिसको नहीं हुआ है और उसको भी होगा अपने दम पर। अगर टीचर का हिम्मत होता तो भाई सब हमारे विद्यार्थी एक के लेवल के होता, क्योंकि पैसा तो सब बराबर दिया है, समय भी सब बराबर यहां दे रहा है, और पढ़ा भी हम सबको एक एक क्वेश्चन रहे हैं, यह क्वेश्चन में का हम टेस्ट ले लेंगे तो सब अलग अलग बनाएगा, सबका आंसर सही नहीं भी हो सकता है। इसका सीधा मतलब है कि इंसान के अंदर लर्निंग टेक्निक होता है, उस सब के अंदर अलग अलग है, अलग अलग क्षमता है उसकी, आई क्षमता क्रिएट भी करना होता है, अपने आप नहीं होता है। अगर कोई कमजोर है सीखने में तो इसका मतलब है कि उसका ध्यान इस पर नहीं था पहले, और किसी ने अगर खूब सीखा है तो उसको ध्यान था, इसलिए उसको अच्छा लग रहा है। अगर गणित आपको बोरिंग लग रहा है, इसका मतलब है कि गणित से लगाव नहीं रहा था आपका।
और वजह ये ये भी था कि जहां आप पढ़ने गए थे तो वहां समझ नहीं आया था। एक शिक्षक का पावर इतने है कि वो आपको खाली समझा सकता है, सरल भाषा में आपके दिमाग में उतार सकता है, लेकिन उतारने के बाद वो याद नहीं रख सकता है आपके बदले। वो याद आपको रखना होगा। और याद कैसे होगा? रिवीजन से, सोचने से। किसी से अगर नफरत हो गया है उसके बारे में आप बार बार सोचते हैं, ओकर एक एक गलती, ओकर एक एक अच्छाई भी तोरा याद रहेगा। जैसे दोस्त है तो खूब अच्छाई याद रहेगा, और दुश्मन है तो ओकर सारा बुराई याद रहेगा। रहता है कि ना? काहे? काहे कि हम सोचते हैं। हमारा माइंड अगर कमजोर होता तो वो बात भी याद नहीं रहता। माइंड तो मेरा कमजोर नहीं है, बस बात है कि हम अपने माइंड को लगाया कहां था। तो आज थोड़े दिन के लिए बस करो, अपने माइंड को अपने काम पर लगा लो, अब बात खत्म है। तुमको अगर जरूरत है, अब हमारा विद्यार्थी सब कोनो कोनो मिलता है, कभी आता है हतोत्साहित हो रहता है, ऑफिस में आकर मिलता है, सर अब कुछ नहीं हो रहा है, अब हमको लगता है गार्जियन जवाब दे दिया है कि ई महीना से अब तोरा हम एक रुपया नहीं देंगे, अब हम क्या करें, अब हम मर जाएंगे सर, नौकरी नहीं हो रहा है, दो नंबर से पिछले बार ग्रुप डी में छठे थे, अब इस बार आया है, अब पता ना कहिया तक एग्जाम होगा, उम्र निकल जाएगा सर, अगला बार हमको मौका नहीं मिलेगा, क्या करें। तो विद्यार्थी बहुत परेशान रहता है, वो इतना ज्यादा परेशान रहता है। हम देखते हैं जिसका कोई लास्ट समय चलते रहता है। आप सोचिए, आप में से किसी का उम्र अगर बचा हुआ है ना, जैसे आपके पास बहुत पैसा रहेगा, जैसे पांच हजार रुपया है पास में, आप ही सोचो घर से मंगवाते होगे, पांच हजार कभी घर से आ गया तो शुरू में लगता है कि सब काम हो जाएगा, जितना तो हर समस्या है, लगता होगा सारा प्रॉब्लम इसमें सॉल्व कर देंगे। लेकिन धीरे धीरे जब तुम खर्च करते जाते हो और वो पैसा एक हजार पर आ जाता है, तब दो चार पांच गो काम ऐसा रहता है, तुमको लगता है कि अब एक हजार में तो नहीं हो पाएगा, दो गो काम होगा, चार पांच गो काम बचल रहेगा। और उसके बाद जब सौ दो सौ रुपया पास में बचता है तो थोड़ा टेंशन होने लगता है, होने लगता है ना। समय उसी तरीके से जिस दिन तुम्हारा निकल जाएगा, तुम्हारा एज निकलने लगेगा, लास्ट टाइम में बहुत हतोत्साहित हो जाओगे तुम। इसीलिए उस समय आने नहीं देना है। अभी आराम से जो समय को तुम खर्च करते जा रहे हो, एक लिमिट ही मिला है ना आपको तैयारी करने का, क्या ऐसा है कि अनलिमिटेड उम्र तक आप फॉर्म भर सकते हो? ओहो में सरकार की नीति कैसी होती है तुम जानते हो। अब चुनाव हो गया, अब तुम देखना सारा चुनाव के बाद, अभी खाली बिहार में एग्जाम होगा तो होगा, और बाद केंद्र सरकार की बहाली फिर देखना कि एसएससी जीडी कहिया आएगा, और फिर रेलवे की बहाली फिर कब आएगा, ये तुम देखते रहना। रेलवे में अभी यही चल रहा है कि किसी तरह से छंटनी करना है कर्मचारियों का। जैसे बीएसएनएल में कर्मचारी सब जे बैठल वेतन ले रहा है ना, तो धीरे धीरे बहाली न हुआ बहुत दिनों से, तो जाइत रहा जाइत रहा, रिटायर होते रहा, यही चीज चलेगा तो आगे भी चलेगा। इसलिए आपके पास क्या है, समय रहते हुए जे है वैकेंसी आएगा उसमें निकल जाना है। उसमें कौन निकलेगा? जो रात दिन अपने आप को समय देगा। तो जब बच्चा आता है हमरा कहता है कि सर परेशान है, हम पूछते एक बात है, कि तुम्हारे रूम में पंखा है? तो बोला जी है। हम बोले बेड है सूते ले? तो हाँ सर दिया है, बेड तो है ही है। हम कि खाना क्या टाइम खाते हो? तो दो टाइम तक खा लेते हैं। हम कि भूखो लगता है ना, दो टाइम में ठीक है, तो चलो दो टाइम खाना खा लेते। मोबाइल है? तो जी। रिचार्ज है मोबाइल में? तो जी। तो हम कहते तब की जरूरी है तोरा नौकरी के? जैसे पेट भरिए जा रहा है, कपड़ा तू पहन लेते है, जूता चप्पल है है, रूम में पंखा है है, रूम में पंखा है गर्मी नहीं लगेगा, मोबाइल है है तुम्हारा, जहां बतियाना है बतियाइए लेगा, खाना तू भर पेट खाइए लेता है, सूते ले छत के नीचे सो रहा है, अब क्या चाहिए तुमको? आधा पेट कभी खाए हो? तो नहीं सर। हम कि तब तोरा नौकरी काहे चाहिए? कभी ऐसा तोरा लगा कि पचास रुपया का शर्ट खरीदना पड़ा फुटपाथ पर, सौ रुपया और पचास रुपया का शर्ट खरीदना पड़ा मजबूरी में, क्योंकि गैस भरवाना था पांच सौ रुपया के, अगर हम छह सौ का आठ सौ का शर्ट खरीद लेंगे तो गैस कैसे भराएगा, खाना नहीं बनेगा। तो अगर तुम सौ रुपया का शर्ट फुटपाथ पर से नहीं पहने हो, वो पांच सौ रुपया बचाने के लिए, तब तोरा नौकरी काहे चाहिए? पहले तो नौकरी उसको चाहिए जो आधा पेट खा रहा होगा, जिसके रूम में पंखा नहीं होगा, कोनो पार्टनर लगैले होगा तो ओकरे भैया भैया कह के रहता होगा, कहता होगा कि बर्तन हम ही धो देबो, आटा हम सान देबो, खाना हम बना देबो, तू खाली खइह, हमरा खाली दू सौ रुपया कम रेंट लीह। उ लड़का के ना पहले नौकरी चाहिए जी, उ लड़का के पहले नौकरी चाहिए जेकर माय फटल साड़ी पहनती होगी, अगर चूल्हा में खाना बनाते समय अगर साड़ी में कहीं छेद हो गया, जल गया, तो भी दिवाली छठ में न खरीद के, दुर्गा पूजा में न खरीदती होगी तो कहती होगी कि खाली छठ में खरीद लेंगे। ओकरा ना पहले नौकरी चाहिए जी, जेकर बाप एक कुर्ता पहन के पूरे साल बिताता है और वो भी उस दिन कुर्ता पहनते जिस दिन रिश्तेदारी में जाना होता है, उसको ना पहले नौकरी चाहिए जी। ओकर बेटा और बेटी नौकरी लेके जाएगा। लेकिन जेकरा यह एहसास नहीं है कि मुझे भर पेट खाना मिलिए जा रहा है, भूख क्या होता है, गरीबी क्या होता है, अगर आपको मां बाप की मजबूरी आज तक समझ नहीं आया है, थोड़ा नौकरी नहीं होगा जल्दी, ये बात तुम जान लो। और अगर होगा तो उस लड़का को होगा या उस लड़की को जो शौक होगा पढ़ने का, शौकीन होगा पढ़ने का, एगो ओकरे होगा। बाकी जिसकी जिंदगी कंफर्टेबल है लाइफ, वो बड़ा चीज कभी हासिल नहीं कर सकता है। तो इस बात को ध्यान रखिए। अगर ये चीजें कमी आपको महसूस हो रहा है या कुछ करने की ललक है, पागलपन है, किसी को कुछ दिखाना है।
तब ठीक है। एक आईएएस ऑफिसर बहुत बड़ा बन जाता है, रहता नहीं है गांव में, लेकिन गांव में जब पांच कट्ठा में बाउंड्री करवा के एगो घर बनवा देता है तीन तल्ला, भले कोई ना रहता है, लेकिन वो जान के बनाता है। अब बनाना चाहिए। अगर आपके पास पैसा हो तो गांव में एगो ऐसा घर जरूर बनना चाहिए कि पांच गांव में वैसा घर आपका नहीं हो, क्योंकि तोरा से जले वाला, तोरा से, तोरा बाप से, तोरा दादा से जले वाला जब वो रोड से गुजरे तो तोहर घर देखे, तू तो यहाँ ना है, तोहर घर देख देख के वो डेली मरे। बात आए समझ में? इस लेवल की तैयारी करनी होगी। अगर ऐसा नहीं है तो लानत है, धिक्कार है तुम्हारी जवानी पर। ये जवानी कभी ठोक, जवानी कभी किसी के दर पर भीख नहीं मांगता है भाई। जवानी वो होता है जो तोड़ देगा अपने कोई भी बेड़ी बंधन, कोई भी दस्तूर, कोई भी रीति रिवाज। ओकरा जीवन में कभी सफलता के राह में आए तो कुछ नहीं, सबको तोड़कर आगे निकलना होता है। जवानी में तुम अगर मजबूर समझते हो खुद को, तो ऐसा कोई वक्त नहीं आने वाला है जिस दिन तुम अपने आप को ताकतवर समझोगे। जवानी में अगर तुम अपने आप को समझ रहे हो कि किसी से कुछ मांगने से हमको हमारी समस्या खत्म हो जाएगी, और जवानी में अगर ये हाल है तो इस सोच को बदल लो, ना तो भिखमंगा से ज्यादा तुम्हारी औकात कभी नहीं रहेगी। इस बात को याद रख लीजिए। तो वो आग हर किसी के अंदर है, लेकिन कोई सोचता नहीं। अगर नहीं सोचते हो तो कुछ नहीं बदलेगा तुम्हारे जीवन में। अगर सोचते हो तो तुम्हारा लक्ष्य के अलावा कुछ नहीं दिखाई देगा। अगर लक्ष्य के अलावे भी बहुत कुछ दिखाई तुम्हारे जीवन में दे रहा है, इसका मतलब है कि सच में तुम तैयार तो नहीं हो, और तुमको होना भी नहीं चाहिए नौकरी, क्योंकि तुम उस लायक नहीं हो। और जो जिस लायक नहीं है उसको क्यों मिले वो जगह? मिलना चाहिए क्या? जिस लायक हम रहे वही जगह ना हमको मिलना चाहिए। हम जिस लायक नहीं है मैं वहां नहीं पहुंचा हूं, मैं जिस लायक हूं मैं वही हूं। हमसे जो ज्यादा मेहनत करने वाले हमसे आगे, हमसे कम मेहनत करने वाले हमसे पीछे हैं। मैं जितना किया हूं अपने जीवन में मैंने उतने हासिल किया है, और उतना ही मिलना भी चाहिए, उससे ज्यादा मिलना भी नहीं चाहिए। तो इस बात को बस इतने ध्यान रखिए, और हम ज्यादा कुछ कह नहीं सकते, इसलिए मैंने कहा कि वो आग आपके अंदर है, वो चिंगारी आपके अंदर है। अगर आग नहीं जल रही है तो चिंगारी है, उसको सुलगाओ और आग धधकाओ अपने अंदर। और कहते भी हमने कई बार कहा है, देखो क्या होता है ना कि हमें एहसास अपने ताकत का नहीं होता है। एक इंसान ही ना, मैं जब भी कोई काम करता हूं, मुझे कोई चैलेंज करे तो मैं बस ये सोचता हूं कि जो काम इंसान कर लिया है ना, अगर मुझे गाइड किया जाए मैं वो कर लूंगा। इंसान किया है तो हम कर लेंगे, अगर इंसान नहीं किया है तब तो सोचने की बात है कि पता नहीं होगा कि नहीं। कोई नया काम तो करना नहीं है। ऐसा है कि हम लोग मैथ का आविष्कार कर रहे हैं यहां पर, ना मैं आविष्कार कर रहा हूं ना आप कर रहे हैं। जो सवाल मैं पढ़ा रहा हूं ये किताब में भी मिल जाएगा या और कोचिंग में भी पढ़ाया जा रहा है। तो नया आविष्कार ना तो मैं कर रहा हूं ना आप कर रहे हैं।
तो फिर बना बनाया हुआ चीज को एक बार देखने में क्या जा रहा है जी, एक बार अच्छे से इसको समझने में क्या जा रहा है? आपको अपने ताकत का एहसास नहीं है। याद रखना, एक हाथी को अगर अपने ताकत का एहसास होता तो जंगल का राजा होता। बात आ रहा है समझ में? क्योंकि उससे ज्यादा बलवान तो कोई नहीं है उस जंगल में। जब हाथी का बच्चा पैदा लेता है ना, उसको मोटा सिक्कड़ में बांध देता है पहले इंसान, मोटका सिक्कड़ ओकरा पैर में बांध देता है, मोटा मोटा सिक्कड़ और गर्दन में लगा देता है। बच्चा में उसको ज्ञान नहीं रहता है, उसको तोड़ने की कोशिश करता है, उसको लगता है कैसे खेले कूदे के ओकरा मन करता है, वो तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन सिक्कड़ रहता है उसके औकात से ज्यादा ताकतवर, नहीं टूटता है। तब वो धीरे धीरे कुछ दिनों में जोर लगाना छोड़ देता है, ताकत नहीं लगाता है। बाद में देखिएगा हाथी के पैर में पतला सा सिक्कड़ रहता है, बनले पायल जैसा। हाथी कभी रास्ते से जाएगा तो आप देखना, गर्दन में एगो सिक्कड़ रहता है उसके। तो हाथी को यह लगते रहता है कि ये हमसे कभी जिंदगी में तो टूटा ही नहीं था, यानी इंसान जिधर कह रहा है चलने के लिए उधरे चलना चाहिए, नहीं तो ये बांध के वहीं छोड़ देगा हमको। हाथी के दिमाग में एक ताला लगता है कि यह इसके जीवन में टूटने वाला नहीं है, और तब वह प्रयास करना बंद कर देता है। तभी इंसान उसके पीठ पर बैठकर शादी या बारात या सब में घुमाता है। देखते हो कि नहीं? और कभी-कभी हाथी पगला जाता है, सुने होगे, हाथी पगला जाता है, घर गिरा देता है, पेड़ उखाड़ देता है, गाड़ी तोड़ देता है, केकरो लगाता है जी? क्योंकि उस समय ओकरा ये अंदाजे नहीं रहता है कि वो कौन है। ताकत तो बहुत है उसके पास। दूसरी बात, अगर अधिक तुम चतुर हो, अधिक चालाक हो, तो लोमड़ी भी जंगल का राजा नहीं है। तुम बहुत चालाक हो, बहुत तेज बन रहे हो कि शॉर्टकट कैसे निकल जाएंगे, तो लोमड़ी भी जंगल का राजा नहीं है। यानी अधिक बुद्धि या अधिक शक्ति आपको राजा नहीं बना सकता। इनका कॉम्बिनेशन आपके पास होना चाहिए। अपनी बुद्धि और अपने ताकत का एहसास आपको होना चाहिए कि कहां बल का प्रयोग करना है, कहां बुद्धि का प्रयोग करना है। यह प्रयोग शेर करता है। शेर कभी बड़ा हाथी के साथ नहीं लड़ता है। शेर जब लड़ेगा तो ओकर छोटका बच्चा पर हमला करेगा। अगर छोटा बच्चा देखना, जब कभी पानी पीने जाता है नदी में, तालाब में, तो जब बिछड़ेगा जैसे ही ना, झुंड से पीछे हटेगा। हाथी के झुंड पर कभी हमला नहीं करेगा शेर। देखेगा कि बचवा कहीं बिछड़ गया, साइड उड में आ गया, तो ओकरा गर्दन पकड़ के खींचना शुरू करेगा। बड़ा हाथी आएगा तो भाग जाएगा, क्योंकि वो जानता है कि जिस दिन हम मार खा गए ना एकरा सबसे, तो कोनो इज्जत नहीं करेगा। गधा घोड़ा भैंसा सब मारेगा हमको, मार नहीं खाना है।
और जब वो शिकार करता है तो अपने से शिकार करके खाता है, दूसरा के शिकार कैलहा भी नहीं खाता है। राजा एक शानदार होना चाहिए ना जी, अपने खाता है आ खून जो है वो अपने मूछ पर लगा का चटैत चलता है चारों तरफ, सबको दिखाता है कि देखो खूनी है हम, हटले रहना। अब सब खून देख के उससे हटले रहता है कि मर्डरर है जी, हटले रहो। वो मारा भले ही सियार को, लेकिन पूरे भौकाल मचाता है चारों तरफ घूम घूम के। उस शेर के पास क्या है कि बुद्धि और बल दोनों है। तो अपनी बुद्धि और अपने ताकत, इन दोनों को पहचानिए, आपके पास वो है, वो हर इंसान के पास है, बस अपने अंदर झांकने की जरूरत है। दुनिया का कोई व्यक्ति नहीं है कि आपको रोक सकता है। तो चलिए, समय ज्यादा हो गया है, गुरुदेव आ गए हैं। दो तीन बैच पढ़ावे के बाद तो बाबू हमरा देखो क्लास में जोश कम नहीं रहता है, लेकिन सीढ़ी उतरते टाइम हमको दिक्कत होता है, अभी भी वीकनेस बहुत ज्यादा है, फीवर बहुत ज्यादा रहा। सरा गए हैं गुरुदेव, आइए और।